हाँ जी बच्चों, इलेवेंथ में मैं आपको इकोनॉमिक्स टीच कर रहा हूं और आपका सबसे पहले मैं आपका माइक्रो इकोनॉमिक्स बुक पढ़ा रहा हूं जिसका आपके एग्जाम में 40 मार्क्स का वेटेज है। माइक्रो इकोनॉमिक्स में टोटल चार यूनिट है, फोर यूनिट है, जिसमें से मैं यूनिट नंबर टू सबसे पहले मैंने स्टार्ट किया है, जिसका एग्जाम में थर्टीन मार्क्स का वेटेज है और नाम है कंज्यूमर बिहेवियर। और इसमें चार चैप्टर आते हैं, जिसमें से चैप्टर नंबर फर्स्ट हमारा है यूटिलिटी, जिसको हम कार्डिनल अप्रोच भी कहते हैं। बच्चे लास्ट क्वेश्चंस हमने consumer equilibrium in the case of single commodity को बड़े डिटेल में उसको समझा, एक एक चीज हमने उसके क्लियर की और उसका फॉर्मूला कैसे बना उसके पीछे रीजन को भी समझा। तो बच्चे उसके ऊपर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन कैसे आते हैं, सेम जो लास्ट क्लास में हमने सिंगल कमोडिटी के केस में कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को हमने स्टडी किया, वहां से कुछ वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ जाते हैं। तो वो मैं आज आपसे डिस्कस कर रहा हूं कि उसके ऊपर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस कैसे आते हैं। देखते हैं एक क्वेश्चन हमारे पास पे। वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन क्या होते हैं बच्चे, आपके नॉलेज को चेक करने के लिए एक क्वेश्चन अपनी तरफ से एक केस स्टडी दे देते हैं, एक सिचुएशन में आपको डाल देते हैं, वो कुछ भी हो सकता है आपके सामने। उस सिचुएशन को पढ़ करके और आपको अपनी नॉलेज से वहां पर आपको ये देखना है कि इसके आंसर क्या होंगे और बेटर तरीके से आपको उसको एक्सप्लेन करना है। तो एक तरीके से केस स्टडी समझ लीजिए, कोई एक सिचुएशन, कोई एक केस आपको दे देंगे, उसको स्टडी करना है और अच्छे से उसका फिर आपको जो पूछ रहा है उसका आंसर करना है। तो आपके एग्जाम में इसका अच्छा रोल रहता है वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन का। तो आइए value based question consumer equilibrium in the case of single commodity जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा, उसी के ऊपर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन नंबर टेन हमारा ये है। Ice cream sales for twenty rupees, Priya's who likes ice cream has already consumed four units, her marginal utility of one rupee is four. एक रुपए में चार यूटिल मिलता है। Should she consumed more ice cream और स्टॉप द कंजम्पशन? तो क्वेश्चन क्या है बच्चे, क्वेश्चन ये है आपका कि प्रिया को आइसक्रीम पसंद है और एक आइसक्रीम का प्राइस ट्वेंटी रुपीज है, और यहां पर यह भी चीज क्लियर कर रहा है marginal utility in the terms of money, मतलब कि एक रुपए में आपको कितने यूटिल्स मिल रहे हैं। तो एक रुपए में आपको यहां पर, यहां पर क्लियर किया है आपको फोर यूटिल्स आपको मिल रहे हैं।
और वो कितने आइसक्रीम कंज्यूम ऑलरेडी कर चुकी है? चार आइसक्रीम वो ऑलरेडी कंज्यूम कर चुकी है। तो क्या अब प्रिया को और आइसक्रीम कंज्यूम करना चाहिए या फिर वहीं पर रुक जाना चाहिए? तो क्वेश्चन समझ रहे हैं, क्वेश्चन में कुछ चीजें गिवन है आपको। एक तो आइसक्रीम का प्राइस जो कि क्या है ट्वेंटी रुपीज, और दूसरा आपका एक रुपए में जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है वो है चार यूटिल, और वो चार आइसक्रीम ऑलरेडी कंज्यूम कर चुकी है। तो आपसे पूछ रहा है क्या प्रिया को आगे और कंजम्पशन करना चाहिए, स्टॉप हो जाना चाहिए? तो आइए जरा देखते हैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या होती है। तो सर लास्ट क्लास में आपको बच-, बच्चे बताया है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के कंडीशन के लिए कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहां पर होता है। अब आपको ये अच्छे समझ में आ चुका है। एम यू एक्स क्लियर है upon P X equals to M U M. बच्चे एम यू एक्स का क्या मतलब है? एम यू एक्स कि हमें कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है in terms of utils. P X कितने रुपए में हमें ये सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, डिवाइड कर देंगे जी इतने रुपए में इतना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो ये पता लग जाएगा कि एक रुपए में कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, और एम यू एम एक रुपए में कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। अगर इसके इक्वल आ जाता है तो ठीक है, हम यहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ गया, मनी फॉर द वैल्यू है, जितने रुपए खर्च कर रहा है उतने उतने का ही उसको सेटिस्फेक्शन लेवल भी उसको मिल रहा है। तो यहां पर कंज्यूमर क्या करेगा, स्टॉप कर देगा। क्लियर है? अगर आपको पता है M U X upon P X is greater than M U M, जहां पर आप एक रुपए में आपको इतना मिल रहा है बट आपको खर्च करने पर ज्यादा मिल रहा है, तो इस सिचुएशन में कंज्यूमर क्या करेगा, मोर कंजम्पशन करेगा और कंजम्पशन करेगा क्योंकि उसके लिए बेनिफिशियल सिचुएशन है। अगर इस सिचुएशन में हो M U X upon P X is less than M U M, मतलब एक रुपए में जितना मिल रहा है उससे कम आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो कं-, तो कंज्यूमर को इतना कंज्यूम नहीं करना चाहिए, कंज्यूमर इतना कंजम्पशन करेगा भी नहीं, जिससे कि वो जो पे कर रहा है उतना भी वो रिकवर ना कर पाए। तो उसको पे करा उसने, उसको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, बस उसको स्टॉप कर देना चाहिए था, मोर कंजम्पशन उसको नहीं करना चाहिए, जिससे कि पेमेंट से नीचे जाकर के वो सेटिस्फेक्शन लेवल लेने लग जाए। जितना पे कर रहा है मनी फॉर द वैल्यू का उसको मजा भी ना आए, तो उस स्टॉप में कंज्यूमर कम कंजम्पशन करेगा। क्लियर है? ये तीन सिचुएशन हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, ये आपके पास पे एक्सेस है। आपको अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर करके आप अपने डाउट को, आप ऑडियो मैसेज से अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। क्लियर है बच्चे?
अब हम यहां पर अब जो इंफॉर्मेशन है आइए जरा चेक करते हैं इस इंफॉर्मेशन में, इस पे इसमें सब्स्टिट्यूट करते हैं वैल्यू को। First of all M U X तो सर हमें गिवन नहीं है, एम यू एक्स नहीं गिवन है, लेकिन क्या पी एक्स गिवन है? यस बिल्कुल 20। And M U M, M U M एक रुपए में जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उसको एम यू एम कहते हैं, तो 4। तो आइए सॉल्व करते हैं, क्या आया आपका M U X equals to marginal utility in the terms of utils of X commodity is equals to 80 utils. ये 80 बच्चे क्या बता रहा है कि अगर, अगर उसको, अगर उसको फोर्थ आइसक्रीम से, चौथी आइसक्रीम से अगर उसको 80 यूटिल मिले ना, फोर्थ आइसक्रीम से अगर उसको 80 यूटिल मिल जाए ना, तो 80 यूटिल डिवाइडेड बाय 20, तो क्या हो गया, हर एक रुपए से 4 यूटिल मिल रहा है और हर एक रुपए से 4 यूटिल के आपके बराबर भी है। तो इसका मतलब ये हो गया जितना आप खर्च कर रहे हैं और आपको उतना ही मिल रहा है। क्लियर है, समझ में आया आपको? हर रुपए से 4 रुपए आपको मिल रहा है और आप कितने खर्च कर रहे हैं, आप 1 रुपीज खर्च कर रहे हैं 4 यूटिल। तो जितना आप खर्च कर रहे हैं उतने का आपको सेटिस्फेक्शन लेवल भी मिल रहा है। तो अगर बेटा कंज्यूमर को 80 यूटिल मिल जाए तो क्या कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आएगा या नहीं आएगा? हाँ, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं आप? क्लियर है? अगर उसको फोर्थ आइसक्रीम से 80 यूटिल मिल जाए तो ये इक्वल हो जाएगा और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। मतलब कि वो जितना खर्च कर रहा है उतने ही उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। तो इसके बाद वो अब और कंजम्पशन नहीं करेगा क्योंकि खर्च तो उसको सेम करना पड़ेगा, but because of law of diminishing marginal utility satisfaction level पहले से कम हो जाएगा, तो वो उसके लिए लॉस का सिचुएशन हो जाएगा, इसलिए वो आगे कंजम्पशन नहीं करेगा। तो अगर उसको फोर्थ आइसक्रीम से 80 यूटिल मिलेगा तो, अगर मिला तो, अगर मिल रहा है तो वो स्टॉप करेगा, वो स्टॉप करेगा। अगर 80 से ज्यादा मिल रहा है उसको तो एक रुपए में जितना वो 80 से अगर ज्यादा उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला तो उसका मतलब क्या होगा, जितना वो खर्च कर रहा है उससे ज्यादा उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। जितना वो खर्च कर रहा है उससे ज्यादा उसको सेटिस्फेक्शन लेवल बेटा मिल रहा है। इसका मतलब ये होगा, यहां तो 80 का मतलब ये हो गया आपको 4 आपके पास पे हो गया 4, तो ये किसके इक्वल हो गया आपका एम यू एम के आपके ये क्या हो गया, ये आपके इक्वल हो गया है। क्लियर है, मेरी बात समझ रहे हैं आप? यहां पर किसी बच्चे को डाउट है तो प्लीज आप इस चीज को जरा पूछें।
तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या है? कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है M U X upon P X equals to M U M. तो जो मुझे इंफॉर्मेशन गिवन है उसके अकॉर्डिंग एम यू एक्स नहीं पता, पी एक्स पता है, और मुझे एम यू एम मतलब कि एक रुपए में कितना आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। तो एम यू एम क्या है आपका? 4 है। इसको अगर आप सॉल्व करें तो एम यू एक्स क्या आ गया आपका? 80, आपका 80 यूटिल्स आपका आ गया। क्लियर है, मेरी बात समझ गए? तो आपको अगर एम यू एक्स 80 यूटिल्स आ गया तो इसका मतलब ये हो गया अगर यहां पर M U X fourth ice cream से अगर 80 यूटिल्स का आपका है, 80 यूटिल्स का अगर आपका बेटा यहां पर है तो इसका मतलब ये हो गया सॉल्व करेंगे 80 डिवाइडेड बाय 24 और 4 क्या हो जाएगा आपका, आपका इक्वल हो जाएगा। तो कंज्यूमर यहां पर इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एक रुपए में 4 यूटिल, जरा मुझे बताइएगा एक रुपए में 4 यूटिल, 4 यूटिल एक रुपए में, क्लियर है? 80 यूटिल, 80 यूटिल मिला, उसकी वर्थ क्या होगा, उसका, उसका वो कितने अमाउंट का होगा? एक रुपए में जब 4 यूटिल है तो 80 यूटिल का वर्थ क्या होगा? 80 डिवाइड चार बीस रुपए, 20 रुपए, 80 यूटिल मिला है मुझे और मार्केट में 4 यूटिल का दाम 1 रुपया है, तो 80 यूटिल मिला तो कितने रुपए का मुझे मनी फॉर द वैल्यू मुझे मिला है? 20 रुपीज का मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है। और उस आइसक्रीम पे खर्च भी कितना कर रहा हूं, 20 रुपीज का, तो जितने रुपए मैंने खर्च किए उतना ही मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल भी मिल रहा है। मेरी बात समझिएगा जरा, अगर मुझे 80 यूटिल मिल जाए और मार्केट में 4 यूटिल का दाम 1 रुपए है, तो 80 यूटिल मिल जाने का मतलब क्या हुआ, कितने रुपए का मजा आया? 20 रुपए का। खर्च भी कितना कर रहा हूं आइसक्रीम पे, 20 रुपए। जितना खर्च कर रहा हूं उतना मुझे मजा भी आ गया। अगर 4 यूटिल 1 रुपए का है तो जितना खर्च, और 80 यूटिल मिल जाए तो, तो, तो मेंशन कर ही रहा है। क्या मेंशन कर रहा है आपका? 1 रुपए में 4 यूटिल अप्लाई करा और 80 यूटिल आ जाए, तो इसका कहने का मतलब ये है अगर मुझे 80 यूटिल मिल जाए ना और 1 रुपए में 4 यूटिल है तो 20 रुपए का मुझे मजा आएगा, और खर्च भी 20 रुपए कर रहा हूं तो 20 रुपए खर्च कर रहा हूं, 20 रुपए का मजा आया, इसके स्टॉप करूंगा क्योंकि इसके बाद खर्च 20 रुपए करूंगा, because of law of diminishing marginal utility satisfaction level कम हो जाएगा, मुझे लॉस हो जाएगा, इसलिए मैं आगे जाऊंगा ही नहीं, मैं यहां पर स्टॉप कर दूंगा। तो कह रहा है क्या 4 आइसक्रीम कंजम्पशन करने के बाद और कंजम्पशन करना चाहिए? मैं बोलूंगा अगर फोर्थ आइसक्रीम पर 80 यूटिल मिल गया तो नहीं करूंगा, मैं इक्विलिब्रियम में आ गया हूं, 20 रुपए खर्च करे 20 रुपए का मजा आ गया, नहीं करूंगा आगे कंजम्पशन। अगर 80 से ज्यादा मिल रहा, सौ, 100 यूटिल मिल रहा हूं, 100 यूटिल, फॉर एग्जाम्पल 100 यूटिल मिले तो 4 यूटिल 1 रुपया, 100 यूटिल का मतलब, 100 यूटिल का मतलब 25 रुपए, 20 रुपए खर्च किए, 25 रुपए का मजा आया, 20 रुपए खर्च किए और 25 रुपीज को एंजॉय किया, कहीं ना कहीं बेनिफिट है मेरे लिए, तो मैं आगे और कंजम्पशन करूँगा, मनी फॉर द वैल्यू है आगे, because of law of diminishing marginal utility वो फॉल होगा पर प्राइस के इक्वल आ जाएगा, तो मैं आगे और जाऊँगा। क्लियर है? समझ आया आपको? अगर ये 80 से नीचे होता 60, तो 20 रुपए खर्च करा और 15 रुपए का मजा आया, नुकसान। मुझे अपने सेटिस्फेक्शन को इतना लो लेके नहीं जाना चाहिए था, मुझे पहले ही स्टॉप कर देना चाहिए था इसको। मैंने क्यों कंजम्पशन करा ये, इसमें तो मुझे मजा ही नहीं आ रहा है, पीछे स्टॉप कर देना चाहिए, तो कंजम्पशन को कम करना चाहिए। क्लियर है? आइए जरा क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है? Ice cream sales for at 20 rupees, एक आइसक्रीम का दाम 20 रुपए। ध्यान रखें 20 रुपए से ज्यादा मजा आएगा, खुशी खुशी कंजम्पशन करते जाएँगे, मनी फॉर द वैल्यू है। 20 रुपए के बराबर मजा आएगा, रुक जाएँगे, आगे भी 20 रुपए खर्च होगा, मजा हमारा कम हो जाएगा, law of diminishing marginal utility की वजह से। 20 रुपए से कम मजा आएगा, हम वहाँ कभी जाएँगे नहीं, अगर चले भी गए तो हमें कंजम्पशन को अपना कम करना चाहिए। क्लियर ना? वो सिचुएशन तो हमारा लॉस वाला है। तो क्या कह रहा है? Ice, ice cream sales for rate 20 rupees, 20 रुपए में सेल कर रहा है। Priya whose likes ice cream has already consumed 4, 4 ice cream already consume कर चुकी है। Her margin utility of 1 rupees is 4 utils, should she consume more ice cream और स्टॉप द कंजम्पशन? अगर 80 यूटिल मिल रहा है उसको चौथे से, तो 20 रुपए खर्च किए, 20 रुपए का मजा उसको आएगा, क्योंकि 80 उसको अगर मिल गए। क्लियर है? 1 रुपए में 4 यूटिल है, 1 रुपए में 4 यूटिल है, 80 यूटिल उसको मिल गए, 20 रुपए का मजा आ गया। बताया मैंने आपको, ये, ये चीजें भी आपको समझाई गई है यहाँ पर। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन आपको ये भी यहाँ पर क्लियर किया गया साथ के साथ आपको, क्या M U X upon M U M equals to P X बताया आपको। तो अगर आपको 80 मिला और 1 रुपए में 4 यूटिल, तो 4 से डिवाइड करेंगे तो 20 रुपए का आपका मजा आ रहा है, 20 रुपए आपने खर्च किए, तो आप वहाँ पे स्टॉप कर देंगे। तो क्या आपको स्टॉप करना चाहिए? अगर चौथे से मुझे 80 यूटिल मिल जाए तो मैं समझूँगा, क्योंकि 1 रुपए में 4 यूटिल मेंशन किया हुआ है, तो मुझे 20 रुपए का मजा आया, 80 यूटिल का मतलब 20 रुपए मैं खर्च भी कर रहा हूँ, तो आगे मैं कंजम्पशन नहीं करूँगा, मैं स्टॉप करूँगा, स्टॉप कर दूँगा। और अगर मुझे 80 यूटिल से ज्यादा अगर मुझे मिल रहा, मिलेगा तो मेरे लिए बेनिफिशियल सिचुएशन है, मैं आगे और कंजम्पशन करूँगा, जितना खर्च कर रहा हूँ उससे ज्यादा मुझे रिकवरी मिल रही है, तो क्यों नहीं कंजम्पशन करूँगा, आगे करूँगा कंजम्पशन। दोनों ही बातें यहाँ पर। क्लियर है? समझ में आया आपको? चलिए जरा देखते हैं, आंसर देखते हैं। A consumer attains equilibrium when, a consumer attains equilibrium when MUX upon PX equals to MUM।
Substitution the given value, जो वैल्यू गिवन है उसको सब्स्टिट्यूट कर देते हैं इसके अंदर। तो MUX upon 20 equals to 4, implying that in a state of equilibrium Priya's MUX must be equal to 80 utils if having consumed fourth ice cream. चौथी आइसक्रीम से अगर उसको 80 यूटिल मिला तो Priya's equals to MUX, उससे क्या मिल रहा है 80 utils. She must stop the consuming more, आगे कंजम्पशन करना बंद करेगी। हाउएवर इफ MUX उसका 80 से ज्यादा सेटिस्फेक्शन अगर उसको मिल रहा है तो she should consume more ice cream till MUX reduce to 80, जब तक कि MUX reduce होकर के 80 तक ना आ जाए। Terms of its money worth is equal to the rate, और जो कि उसके 20 रुपए के बराबर सेटिस्फेक्शन लेवल होता है। तो इस तरीके से आपका वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में बच्चे आ जाते हैं, इसका आपको खासकर ध्यान रखना है। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज आप। हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर 11 एक और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन कर रहे हैं, consumer equilibrium in the case of single commodity, जिसको हमने बड़े डिटेल में समझा। इसके ऊपर क्वेश्चन नंबर 11। हाँ जी बच्चों, consumer equilibrium in the case of single commodity, हमने इस क्वेश्चन को बड़े डिटेल में कॉन्सेप्ट से कंडीशंस के साथ में अच्छे से समझा है, और उसी के ऊपर वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस कैसे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 हम ऑलरेडी एक डिस्कस कर चुके हैं। अब आइए क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं, क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 11। बच्चे क्या सिचुएशन दिया हुआ है आपके सामने। वैल्यू बेस्ड का मतलब एक केस बना करके आपके सामने रख देते हैं, आप उस केस की स्टडी कीजिए, देन आप उसका आंसर सही तरीके से कीजिए जो भी आपके नॉलेज में अभी तक आपने पढ़ा है उसके बिहाफ पे। तो आइए पहले सिचुएशन को देखते हैं, केस को देखते हैं, फिर उसकी स्टडी करते हैं, देन हम आंसर पे आएँगे। कह रहा है how is equilibrium of consumer affected when MUM happens to rise and PX is constant. MUM ज्यादा है और PX कांस्टेंट है, तो बच्चे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन क्या है, जरा जरा समझिएगा आप क्या कंडीशन होती है। तो इक्विलिब्रियम तब कंज्यूमर होता है जब आपका MUX मतलब marginal utility in the terms of utils of X commodity, किसी भी कमोडिटी के कंजम्पशन करने से जो भी उससे सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है यूटिल्स में, वो अपॉन पी एक्स जो उसकी प्राइस है उससे डिवाइड कर देंगे तो एक रुपए में कितनी यूटिल्स मिलेगा वो आएगा। और आपको गिवन होता है एम यू एम, एक रुपए में कितनी यूटिल्स मिलेगा, M U M. M U M का मतलब एक रुपए में कितनी यूटिल्स आती है, तो जो नंबर ऑफ यूटिल्स है जो वन रुपीज में आपकी आती है तो उसको हम एम यू एम कहते हैं।
दोनों इक्वल होना चाहिए कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन तो ये कहता है। बट यहाँ पर है क्या, कह रहा है MUM happens to rise and PX is constant. MUM क्या है, ज्यादा है। MUM क्या है, ज्यादा है। इक्विलिब्रियम होने के लिए हमें कंज्यूमर के इक्विलिब्रियम तो यहां पर आएगा जब दोनों दोनों इक्वल होंगे, बट एक्चुअल में सिचुएशन क्या दिया हुआ है आपको, ये तो बच्चे इक्विलिब्रियम की कंडीशन हो गई, बट आपको सिचुएशन क्या दिया हुआ है, सिचुएशन दिया हुआ है कि MUX upon PX और MUM is rise, मतलब MUM आपका ज्यादा है। और आपको पता है किसी भी कमोडिटी का प्राइस तो कांस्टेंट रहता है, अगर आप उसका कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करते चले जाएंगे, आगे चल करके आपको उससे कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो वो प्राइस फॉल नहीं करेगा, वो चीजों को सस्ता नहीं कर देगा, प्राइस तो कांस्टेंट रहेगा ही रहेगा। आप इस सिचुएशन में हैं, MUM ग्रेटर है। क्लियर है बच्चे? अब आप बताएं बच्चे कि आपका इक्वल आने के लिए क्या करना पड़ेगा। ये कांस्टेंट और ये तो ऑलरेडी बताया हुआ है कि एक रुपए में कितने यूटिल्स आपका है। ये ऑलरेडी क्या बता रहा है आपको कि जी एक रुपए में उसको एक, एक रुपए में इतने यूटिल मिलते हैं। और बेसिकली आप जो रिकवर कर रहे हो, सामने वाली पार्टी से ले रहे हो, एक रुपए में कम यूटिल ले रहे हो, एक रुपए में कम यूटिल ले रहे हो, क्योंकि MUX का मतलब होता है इतने यूटिल, प्राइस मतलब इतने प्राइस में, तो जी एक रुपए में इतने यूटिल। तो एक रुपए में जो यूटिल आप ले रहे हो और जो एक रुपए में यूटिल होना चाहिए, जो आपके एक रुपए में यूटिल की जो वैल्यू है और जो आप सामने वाली पार्टी से ले रहे हो वो कम ले रहे हो, आप लॉस में हो, कम मजा आ रहा है आपको, जितना आप खर्च कर रहे हो उससे भी कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है आपको। इसका मतलब बच्चे ये हुआ, मेरी बात समझ रहे हैं आप, क्लियर है? अब बच्चे कैसे इक्विलिब्रियम में आया जाएगा, तो कहीं ना कहीं ये आपका एक रुपए में जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो ज्यादा है और ये आप रिसीव कर रहे हो, ये जो आप रिसीव कर रहे हो ये कम कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं सेटिस्फेक्शन लेवल कम रिसीव कर रहे हो, ये तो कांस्टेंट है, इसमें चेंज कर नहीं सकते, तो इसको आप क्या कर रहे हो, इसको कम रिसीव कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं आपके रिक्वायरमेंट क्या है, आपके रिक्वायरमेंट ये है कि जिस कमोडिटी का कंजम्पशन आप कर रहे हो उससे सेटिस्फेक्शन लेवल थोड़ा हायर किया जाए। सेटिस्फेक्शन लेवल अगर आपका बढ़ेगा, ये तो कांस्टेंट है, तो ये पूरी वैल्यू आपकी बड़ी हो जाएगी, देन इसके इक्वल आप आ सकते हो। जो कम है इसको बढ़ाने की नीड है, तो बढ़ेगा कैसे, पीएक्स तो कांस्टेंट है, इसको अगर आप बढ़ाओगे तब जाकर के ये MUX upon PX आपका बड़ा हो जाएगा और ये अभी कम है तो इसके बराबर तक पहुंच जाएगा और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो पहले मेरी बात समझिएगा, हमारे इक्विलिब्रियम की कंडीशन ये है, बट आपको डाला हुआ इस कंडीशन में है, और इसका मतलब ये है कि जो एक्चुअल में आप एक रुपए में यूटिलिटी रिसीव कर रहे हो और जो एक रुपए में होना चाहिए उससे कम रिसीव कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपका सेटिस्फेक्शन लेवल आपका कम मिल रहा है। भैया कम सेटिस्फेक्शन लेवल क्यों मिल रहा है, इतने नीचे तक कैसे चले गए आप?
क्योंकि आपने ज्यादा यूनिट को कंज्यूम कर लिया होगा और बाद में because of law of diminishing marginal utility आपने ब-, ज्यादा यूनिट को कंजम्पशन कर लिया होगा, बाद में कम मजा आ रहा होगा, प्राइस तो वही पे करना पड़ा होगा, तो जितना मैं पे कर रहा हूं उतना मुझे मजा नहीं आ रहा है। इसका क्या मतलब है कि मैं काफी ज्यादा कंजम्पशन, काफी ज्यादा यूनिट को कंज्यूम कर चुका हूं, जितना पे कर रहा हूं उतना रिकवर नहीं कर रहा हूं, तो सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो गया। इतना कम सेटिस्फेक्शन लेवल कैसे पहुंचा था? जब आप कंजम्पशन ज्यादा यूनिट का कर लेते हैं। तो आपको इसको बढ़ाना है। और आपका सेटिस्फेक्शन लेवल हाई कब रहता है? ज्यादा यूनिट पे हाई रहता है या लो या फिर कम यूनिट, लेस यूनिट पे हाई रहता है? कब सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हायर लेवल पे रहता है? जब ज्यादा कंजम्पशन कर लेते हो तब आपको उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहता है या कम यूनिट का कंजम्पशन पे होता है? बताइए। ज्यादा करने पर तो because of law of diminishing marginal utility आपकी नीड फुलफिल होती चली जाती है, सेटिस्फेक्शन लेवल कम होता चला जाता है। लेकिन जब आप कम यूनिट का कंजम्पशन करते हो फर्स्ट या सेकंड पे, तो सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहता है क्योंकि उस समय आपकी नीड्स फुलफिल नहीं होती है। तो मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं कि इसके इक्वल आने के लिए ये तो आपका एक रुपए में इतना यूटिलिटी हो गया, तो फिक्स है, प्राइस कांस्टेंट है, क्लियर है। इसका मतलब ये आप रिसीव ये जो कर रहे हो एक रुपए में और जो एक रुपए में होना चाहिए उससे कम रिसीव कर रहे हो। तो कैसे इसको इक्विलिब्रियम पर आने के लिए इसको बराबर करना पड़ेगा, इक्वल करना पड़ेगा। तो प्राइस तो कांस्टेंट है, तो इसको बढ़ाएंगे तभी तो इक्वल होगा। तो अगर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल अगर आप बढ़ाएंगे, सेटिस्फेक्शन लेवल अपना बढ़ाएंगे, तो सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ता कब है? जब ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन करते हैं तब सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ता है, या लेस यूनिट के कंजम्पशन पर सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहता है? हाई कब रहता है सेटिस्फेक्शन लेवल? लेस यूनिट के कंजम्पशन पर सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहता है। तो बेसिकली इसको आपको इंक्रीज करना है, और आपका किसी भी कम्युनिटी के कंजम्पशन से सेटिस्फेक्शन लेवल आपका इंक्रीज जब होता है जब आप लेस यूनिट का कंजम्पशन करते हैं। कम से कम कंजम्पशन करोगे, पहली आइसक्रीम पर सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहता है, दूसरे पे कम हो जाता है, तो कम कंजम्पशन से सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहेगा। क्या कह रहा है, दोबारा क्वेश्चन पढ़ते हैं। How is equilibrium of consumer affected when MUM happens to rise and PX is constant? यही ज्यादा है इससे। तो क्या कह रहा है, equilibrium struck when MUX upon PX equals to MUM, यहां पर इक्विलिब्रियम होता है। If MUM rise and PX is constant, the consumer will not be in equilibrium because MUX upon PX would then be less than MUM. क्योंकि उससे कम है। The consumer will reach back his equilibrium only if MUX is rise. जब अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को बढ़ाएगा, जो यूनिट का कंजम्पशन कर रहा है ना, उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन को जब वो बढ़ाएगा तब। As PX is given to constant, this will happen only when consumption of commodity X is decreased. जब कम कंजम्पशन करेगा तभी उसका सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रहेगा। क्लियर है?
In accordance with the law of diminishing marginal utility. तो क्या कह रहा है, जरा आंसर को एक बार और पढ़ लेते हैं। मैंने क्या समझाया कि यहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में नहीं है। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में क्यों नहीं है? क्योंकि इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है M U X upon P X equals to M U M, but question में साफ-साफ कह रहा है कि एम यू एम आपका राइज है इससे, तो यहां पर प्राइस तो कांस्टेंट है, ये राइज है, इसका मतलब है एक रुपए में जितने यूटिल्स होनी चाहिए आपको उससे कम यूटिल्स आपको मिल रहा है एक रुपए में, तो कहीं ना कहीं आप लॉस आपको हो रहा है। तो आप इक्वल करने के लिए क्या करेंगे, ये तो कांस्टेंट है तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा होना चाहिए, तो आपको जिस यूनिट का कंजम्पशन कर रहे हो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपको हाई करने की नीड है। अब किसी भी यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल हाई कब होती है? जब उसकी ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर लेते हैं तब उससे सेटिस्फेक्शन लेवल आपकी हाई रहती है, या फिर आप उसकी जब कम यूनिट का, जब आप स्टार्टिंग इनिशियल स्टेज पे होते हैं कंजम्पशन में, तब उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हाई होता है इनिशियल स्टेज में। तो फिर यहां पर आपको एम यू एक्स मतलब कि सेटिस्फेक्शन लेवल को अपने ऊपर लेवल का बना के रखना है। जो पे करा है ना उससे कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो क्यों आपने वो कंजम्पशन कर लिया? कम कंजम्पशन करना चाहिए था आपको, जिससे सेटिस्फेक्शन लेवल आपका हाई रहे। बाद में मुझे मालूम आपको नीड थी, आपने करा, पर पेमेंट से यार कम है ना, तो क्यों छोड़ते हैं, क्या जरूरत है उसको लेने की, कम कंजम्पशन करेंगे। तो यहां पर देखिएगा आपको एम यू एक्स को क्या करना है, बढ़ाना है, मतलब सेटिस्फेक्शन में बढ़ाना है, और बढ़ाने के लिए क्या करना होगा आपको, आपको लेस कंजम्पशन करना पड़ेगा, डिक्रीज करना पड़ेगा कंजम्पशन में। आंसर यही कह रहा है आपसे कि equilibrium is struck when MUX upon PX equals to MUM. If MUM rise and PX is constant, the consumer will not be in equilibrium because MUX of PX would then be less than the MUM. The consumer will reach back his equilibrium only, अपने पीछे वो वापस वो इक्विलिब्रियम पे तभी पहुंच सकता है ओनली इट MUX राइज, जब अपने सेटिस्फेक्शन को बढ़ाए। उसको बढ़ाया कैसे? As PX is given constant. This will happen only when the consumption of commodity X is decreased in accordance with the law of diminishing marginal utility. Clear है बच्चे? उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में ये चीजें आई होंगी। वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है, थोड़ा टिपिकल होता है, बट आपको मैं उस लेवल तक लेके जा रहा हूं। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड हमें स्कोर करना है, हर हाल में करना है। क्लियर है? ठीक है बच्चे, थैंक यू बच्चे, थैंक यू सो मच।